Hey all right and welcome to all. आज करेंगे हम इलेवेंथ लेक्चर अपनी M Laxmikant polity का। ओके, नाउ आज के पूरा टॉपिक रहेगा Simon Commission का। अगर आप देखेंगे 1919 में जो हमारे बहुत सारे प्रोविज़न लिखे गए थे उसके बेसिस पे उस एक्ट में एक यहाँ पर अपॉइंटमेंट था कि एक स्टैच्यूटरी बॉडी का और या स्टैच्यूटरी कमीशन का अपॉइंटमेंट होगा 10 साल के बाद। यानी कि 1919 का जो एक्ट था उसके अकॉर्डिंग 1929 में एक स्टैच्यूटरी कमीशन बनना था जिसका नाम होगा Simon Commission. ठीक है, अब देखिए आना कब था, यानी कि जो 1919 में जितने भी प्रोविज़न लिखे गए थे ना, आप एक्ट को रिवाइज कर लीजिए, जितने भी प्रोविज़न होंगे उनकी वर्किंग अच्छी चल रही है या नहीं, भारत में वो एक्ट फिट बैठ रहे हैं या नहीं, उसको पूरा चेक करने के लिए, उसकी वर्किंग चेक करने के लिए एक 1929 में एक कमीशन बिठाना था। ठीक है, इस कमीशन की जिक्र पहले ही 1919 के एक्ट में कर दिया गया था। बट होता क्या है, आना था 1929 में, यानी कि 1929 में, आया कब 1927 में, यानी कि 2 साल पहले Simon Commission आ गया। अब जो भी इससे हमारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो हम डिस्कस कर लेते हैं। ओके, सबसे पहले कमीशन नवंबर 1927 को आ गया। इसका मेन काम क्या था, रिपोर्ट किस में देनी थी इस कमीशन को कि condition of India under its new constitution. Constitution का मतलब एक अलग से कोई संविधान नहीं बना था, बट कुछ प्रोविजन डाले गए थे जिसमें बहुत सारी चीज़ें थी। लेजिस्लेटिव काउंसिल को और ज़्यादा बढ़ा गया था, उसके फंक्शन को और ज़्यादा बढ़ा दिया गया था। ठीक है, तो वो जो प्रोविज़न डाले गए थे ना 1919 के एक्ट में, वो काम कैसे कर रहे हैं, क्या एडमिनिस्ट्रेशन अच्छे से स्मूथ चल रहा है या नहीं, ब्रिटिश गवर्नमेंट को फ़ायदा हो रहा है या नहीं, वो काम अच्छे से चेक करने के लिए Simon Commission आता है 1927 में। आना कब था 1929 में, और 2 साल पहले आ गया। ठीक है, और रिपोर्ट तो आपको पता ही है कि जो नए कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविज़न है, जो एक्ट में लिखा गया था, उसके जो कंडीशन है भारत में वो अच्छी चल रही है या नहीं, उसकी रिपोर्ट देनी थी। ओके, 7 मेंबर होते हैं इस कमीशन में, और जाहिर सी बात है ये सब ब्रिटिशर्स हैं, all members Britishers, all members were the Britishers. तो सिंपल सी बात है, प्रोटेस्ट होंगे। हमारी कोई भी political party, Indian National Congress कब बनी है आपको बताना है कमेंट बॉक्स में, 1884, 1885 या 1886 या नन ऑफ these. ठीक है, पॉज कीजिए और आंसर दीजिए। नाउ 1885 में हमारी इंडियन नेशनल कांग्रेस बन जाती है, और जनरली जितने भी 1927 तक जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो सब प्रोटेस्ट करती हैं, चाहे इंडियन नेशनल कांग्रेस हो, चाहे मुस्लिम लोग हो, मुस्लिम लीग हो, ठीक है, वो सब क्या करते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं और बोलते हैं कि नहीं, Simon Commission के बेसिस पे कि इसको हम क्या करेंगे, बायकॉट करेंगे। ठीक है, ओके, now report submit करते हैं ये 1930 में। ठीक है, रिपोर्ट कब सबमिट करते हैं, 1930 में सबमिट करते हैं। अब इनकी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब आप मानेंगे नहीं, पर अगर आपने यूपीएससी प्रीलिम्स 2020 का जो क्वेश्चन है अगर वो देख लिया है तो उसमें डायरेक्ट टू द पॉइंट इसी से एक क्वेश्चन आया है। अब वो क्या है, ठीक है, ये आपको समझ में आ गया ना क्या है। बहुत सिंपल सी मैं दोबारा रिवाइज करा देता हूँ। 1927 में आया, नवंबर 1927 में। रिपोर्ट क्या थी कि भारत की वर्किंग एडमिनिस्ट्रेशन अच्छा चल रहा है या नहीं उसके बारे में बताना। सात मेंबर हैं, सभी ब्रिटिशर्स हैं। रिपोर्ट सबमिट होती है 1930 में। ओके, उसके बाद देखो क्या चीज़ है कि Simon Commission आता है तो सिंपल सी बात है वो रिकमेंड करेगा कुछ ना कुछ चीज़ें। तो Simon Commission ने रिकमेंड क्या किया वो डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले Simon Commission ने ये कहा कि abolition of dyarchy, abolition of dyarchy. Okay, अब एबोलिशन ऑफ डायआर्की का मतलब क्या होता है कि जो डुअल रूल था ना उसको खत्म कर देना, ये रिकमेंडेशन थी, ठीक है। अब रिकमेंडेशन अप्लाई होगी या नहीं वो हम अगले एक्ट में देखेंगे 1935 के। तो रिकमेंड करते हैं कि डायआर्की। तो क्वेश्चन कैसे आएगा मैं आपको बता देता हूँ। यूपीएससी प्रीलिम्स में क्वेश्चन ऐसे पूछ सकते हैं कि what were the recommendation of Simon Commission, चार पॉइंट दे देंगे और उसके बेसिस पर आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। तो ये इसलिए ये रिकमेंडेशन पढ़नी हमें जरूरी होती है। तो सबसे पहली रिकमेंडेशन क्या है, abolition of dyarchy. According to Simon Commission dyarchy क्या है, अबोलिश कर देनी चाहिए, ठीक है। जैसा मैंने पहले भी बताया, तो आपको बताना है डायआर्की कौन से एक्ट के बेसिस पर इंट्रोड्यूस की गई थी। ओके, नाउ रिकमेंडेशन में बोलते हैं डायआर्की खत्म होनी चाहिए, यानी कि ड्यूअल रूल खत्म होना चाहिए, ठीक है। डायआर्की प्रोविंस में थी, रिजर्व लिस्ट उसके लिए बनाई थी और ट्रांसफर्ड लिस्ट बनाई थी, ठीक है। ट्रांसफर्ड लिस्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल थे, रिजर्व लिस्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं थे। इससे पहली वीडियो में मैंने आपको बताया कि जो रिजर्व लिस्ट क्या होती है, कौन-कौन से हैं उसमें, तो आपको ऑप्शन बताना है। मैं ऑप्शन देता हूं, एक इरिगेशन, ठीक है, दूसरा है फाइनेंस का। तो आप ये बताइए इरिगेशन और फाइनेंस रिजर्व लिस्ट में है या ट्रांसफर्ड लिस्ट में है या इरिगेशन रिजर्व में है या फाइनेंस ट्रांसफर्ड में है, ये आपको अपना आंसर बताना। I think आप बहुत अच्छे से रिवाइज कर रहे होंगे। और देखिए यूपीएससी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी देख लीजिए ताकि आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस भी बूस्टअप हो कि किस तरह से क्वेश्चन आते हैं और क्या आप क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं। ओके, नाउ देखो सेकंड रिकमेंडेशन है एक्सटेंशन ऑफ रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट। देखो अब एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट क्या होती है, अभी जो हमारे पार्लियामेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है ना वो एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट होती है। तो अगर मैं बताऊं रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट को ही कैबिनेट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट या पार्लियामेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहते हैं तो ये कहना सही होगा। और डायरेक्ट ये पूछा गया है इस बार, ठीक है, आप देख लीजिए पॉलिटी वाला सेक्शन, एक क्वेश्चन आया है कि चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से पार्लियामेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कौन सी है, इनमें से पार्लियामेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कौन सी है, तो आंसर क्या हो जाएगा, रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, ठीक है, रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट। ओके, नाउ मैं इसको शो भी कर देता हूँ आपके लिए, ठीक है, मैं इसको शो कर रहा हूँ आपके लिए। ओके, नाउ यहाँ पर हमारे, अ, जो पेड ग्रुप हैं ये आपको बता देता हूँ। सबसे पहला देखो प्राइवेट स्टडी मटेरियल का है, इस पर जितने भी हैं स्टडी मटेरियल देखने को मिलते हैं। जैसे आज 6 अक्टूबर है तो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है 6 अक्टूबर की हर चीज़ यहाँ पर हमने शेयर की हुई है, ठीक है। फिर ये पेड सब्सक्राइबर पेड ग्रुप वाला है, इसमें, अ, जो एस्पिरेंट्स होते हैं पेड सब्सक्राइबर वो अपनी आंसर राइटिंग करते हैं। और ये वाला ग्रुप जहाँ पर हम टेक्स्ट फॉर्मेट में डेली के द हिंदू के नोट्स देते हैं, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में आप पेड कोर्सेज को लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में पूरा लिंक दिया गया होगा, इन तीन ग्रुप से आपको ऐड किया जाएगा, ठीक है। मैं क्वेश्चन दिखा देता हूँ 2020 का जो मैं दिखाना चाहता था आपको। देखो क्वेश्चन है, a parliament system of government is one in which, एक पार्लियामेंट सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट होगी। देखिए, अ, ये आई थिंक सेट सी है या सेट बी है, आप देख लेना। एक क्वेश्चन है 2020 का, इसी वर्ष आया है जो 4 अक्टूबर का हुआ था। एक parliament system of government is one in which, पहला ऑप्शन है ऑल पॉलिटिकल पार्टीज। देखिए मैंने, अगर आपको पता है कि पार्लियामेंट सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट क्या होती है, अगर आपको पता है तो डायरेक्ट आप ऑप्शन से जहां पर भी आपको लगेगा कि जहां पर भी गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल है वो एक पार्लियामेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहलाती है। बस इतने दो चीजों से आपके question to the point solve हो जाते हैं, ठीक है, अगर आपने पहले अच्छे से लक्ष्मीकांत पढ़ी होती है तो। A parliament system of government is one in which, पहला ऑप्शन है all political parties in the parliament are represented in the government. ये तो ऑप्शन नहीं होगा कि जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं पार्लियामेंट में वो गवर्नमेंट रिप्रेजेंट करता, नहीं, गलत है ये, ठीक है। गवर्नमेंट रिप्रेजेंट उसको करेगी जनरली जहां पर जिसके सरकार होगी। दूसरा एक्चुअल में पूछ क्या रहा है, पार्लियामेंट सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट होती क्या है, ठीक है। बी ऑप्शन देखो, the government is responsible to the parliament and can be removed by it. बहुत सिंपल है, गवर्नमेंट एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट होगी, किसके लिए, पार्लियामेंट के लिए, तो ये आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। बाकी the government is elected by the people, ये तो डेमोक्रेसी की है कि ये पार्लियामेंट सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट नहीं है, ये डेमोक्रेसी की, अ, जो है डेफिनेशन हो जाएगी, ठीक है। I think आपको ये पता चल गया कौन कौन सी चीज़ें आपको, अ, यहाँ पर समझनी है और कैसे समझनी है। ओके, now अब आगे बढ़ लेते हैं अपने लेक्चर में। तो ये रिकमेंडेशन दी थी Simon Commission ने कि रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट को एक्सटेंड करना चाहिए और ज़्यादा बढ़ाना चाहिए, ठीक है। तो एग्जाम्पल हो जाएगा रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट का, इसी को कैबिनेट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट या पार्लियामेंट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहते हैं। ओके, Simon Commission का दूसरा रिकमेंडेशन था कि ये एस्टेब्लिश करता है establishment of a federation. Federation क्या होता है, जहां पर सेंटर और जो प्रोविंस है यानी कि स्टेट होंगी उनकी अलग पावर्स होंगी, दोनों की पावर सेपरेट होंगी। तो यहाँ पर एक फेडरेशन एस्टेब्लिशमेंट करने की भी बात की जाती है। ओके, Simon Commission की ये रिकमेंडेशन थी, ये भी देखते हैं फुलफिल हुई या नहीं। और दूसरा Simon Commission ने कहा कि जो कम्युनल इलेक्टोरेट है ना, मुस्लिम सिख के लिए, इंडियन क्रिश्चियन के लिए, वो तो कंटिन्यू करे रहने सही है, ठीक है। तो ये रिकमेंडेशन थी।
अब इन सब Simon Commission की जो रिकमेंडेशन थी उनको इनकॉर्पोरेट किया गया, मतलब उनको इम्प्लीमेंट किया गया, बट कुछ सर्टेन चेंजेस के साथ। अब ये जब आप एक्ट पढ़ोगे, इसके बाद जो नया लेक्चर आएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, इस एक्ट में डायरेक्ट ही रिकमेंडेशन दी हुई है Simon Commission की। Okay, recommendation is incorporated with certain changes in the next GOI act 1935। तो Simon Commission के बारे में ये ही आपको पढ़ना था, जो जो इंपॉर्टेंट रिकमेंडेशन है वो मैंने आपको बता दी। ओके, अब उसके बाद मैं आपको बताऊंगा नया टॉपिक जो है कम्युनल अवार्ड का। ये कोई अवार्ड है क्या, कोई प्राइज होगा? नहीं। कम्युनल अवार्ड की हिस्ट्री क्या रही है? अगस्त 1932, ये डेट याद रखना, अगस्त 1932। Simon Commission की क्या डेट है? 1927। 1927 किसकी डेट है? Simon Commission की। और जो कम्युनल अवार्ड है उसकी जो डेट आपको याद रखनी है अगस्त 1932। कम्युनल अवार्ड है क्या? अब कम्युनल अवार्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि यहाँ पर बात की जाती है separate electorate to depressed classes. सबसे बड़ी बात मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ कि जो शेड्यूल कास्ट होती हैं उनके लिए सेपरेट इलेक्टोरेट की बात की गई कम्युनल अवार्ड में। यानी कि क्या है, इससे पहले 1909 में मुस्लिम्स को separate electorate, father of communal जो कम्युनल अवार्ड है वो कौन है ये आपको बताना है, ठीक है, फादर ऑफ कम्युनल अवार्ड, ठीक है, इनका जो नाम है उनका आपने कमेंट बॉक्स में बताना है। तो यहाँ पर न-, उस एक्ट के दौरान वो एक्ट का नाम बताना है कमेंट बॉक्स में, रिवाइज कर लीजिए। मुस्लिम को क्या कर दिया गया था, मुस्लिम को क्या कर दिया गया था, सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया था। यानी कि जो भी मुस्लिम रिप्रेजेंटेटिव खड़ा होगा उसको वोट सिर्फ कौन करेंगे, मुस्लिम जनता करेगी। ओके, now communal award में सेम चीजें हुई कि सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया गया किसको, डिप्रेस्ड क्लासेस में। बात कर रहे हैं, ठीक है, अभी कम्युनल अवार्ड में कि ऐसा ऐसा करेंगे, बट जब एक्ट इंप्लीमेंट होगा ना, आपसे एक्ट पूछा जाएगा कि कौन से एक्ट के दौरान, आ, जो डिप्रेस्ड क्लासेस को सेपरेट इलेक्टोरेट दिया था, ठीक है। अगर कम्युनल अवार्ड वहां पर मेंशन नहीं है तो आप लिखोगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। इसके बाद का लेक्चर है वो मैं आपको पढ़ाऊंगा इसके बाद। ओके, now तो अब कम्युनल अवार्ड में डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट मतलब शेड्यूल कास्ट की सोच लो, मान के चलो एक यहां पर पेन है, तो डिप्रेस्ड क्लासेस मतलब जितने भी शेड्यूल कास्ट के लोग हैं उनकी अलग ही से एक कम्युनिटी बन जाएगी, उन्हीं के रिप्रेजेंटेटिव खड़े होंगे और वही चूज करेंगे। तो यानी कि ये पूरा सोसाइटी में एक तरह से डिवाइड बनाने की बात की जा रही है इन कम्युनल अवार्ड से। अब इसके चलते हुए गांधी जी ने क्या कहा, उन्होंने कहा कि यार जब उस समय जब 1932 की बात है, गांधी जी हैं हमारे यरावड़ा जेल पूना में, अब उस दौरान इन्होंने ये बोला कि ये तो हमारे समाज को पूरी तरह खोखला कर देंगे अगर ये सबके लिए सेपरेट इलेक्टोरेट लाते गए, सभी की अलग-अलग रिप्रेजेंटेशन देखने को मिल रही है, सब अपना अलग कानून बनाए हुए हैं। तो गांधी जी ने कहा कि मैं फास्ट अनटू डेथ रखूंगा, ठीक है, कहाँ? यरावड़ा जेल पूना में। ओके, नाउ इसको चलते हुए देखने को मिला कि सब लोगों को चिंता होने लगी कि कैसे चीज़ें चलेंगी। उसके बाद एक पैक्ट होता है जिसे बोला जाता है पूना पैक्ट। अब कभी-कभी यूपीएससी प्रीलिम्स में यह पूछा जाता है कि ये पैक्ट किन के बीच हुआ, ठीक है, आपको कंफ्यूजन क्रिएट होने के लिए आपको कंफ्यूज किया जा सकता है। तो पूना पैक्ट हुआ between leader of Congress, Congress के लीडर्स के बीच में और डिप्रेस्ड क्लासेस के बीच में। तो अच्छे से समझना, पूना पैक्ट किन के बीच में हुआ, कांग्रेस के लीडर्स के बीच में और डिप्रेस्ड क्लासेस के बीच में। इसका रिजल्ट क्या हुआ, एक हिंदू जॉइंट इलेक्टोरेट हमें देखने को मिला जहां पर सभी कम्युनिटी अपना रिप्रेजेंटेटिव के बेसिस पर किसी को भी वोट दे सकती है और जो डिप्रेस्ड क्लासेस हैं उनके लिए रिजर्व सीट रख दी गई। अभी भी तो आपको देखने को मिलता है ना, बहुत ज़्यादा लोकल लेवल पे भी आपको ये देखने को मिलता है और एमपी के लेवल पे भी ये देखने को मिलता है कि कोई कहीं एक कॉन्स्टिट्यूएंसी ऐसी होती है जहाँ पर सिर्फ शेड्यूल कास्ट का कैंडिडेट खड़ा हो सकता है, तो उसका अभी चीज़ चला आ रहा है, ठीक है। कम्युनल अवार्ड में जो पूना पैक्ट का रिजल्ट होता है, Hindu joint electorate and reserve seat for depressed classes, ठीक है, तो सब अच्छा हो गया था अब पूना पैक्ट के बाद। उस समय के अगर, अ, ब्रिटिश पीएम के याद रखेंगे तो उस समय ही है रामसे मैकडोनाल्ड, ठीक है, रामसे मैकडोनाल्ड कम्युनल अवार्ड जिन्होंने ये पूरा स्टार्ट किया। तो कौन-कौन सी चीज़ें आपको याद रखनी है, जल्दी जल्दी एक बार मैं रिवाइज करा देता हूँ, फिर इस लेक्चर को ख़त्म करते हैं और अगला लेक्चर और उसका अगला लेक्चर, फिर उसके बाद पहला जो चैप्टर है वो ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद आने वाले हैं डिटेल में चैप्टर। अब फिर उसके बाद कोई एक्ट, पर्टिकुलर एक्ट नहीं आएगा, उसके बाद डिटेल में चैप्टर आएंगे, पूरा एक एक चैप्टर 30 या 40 मिनट का भी हो सकता है, ठीक है। नाउ जल्दी जल्दी मैं बता देता हूँ कौन कौन सी चीज़ें याद रखनी है। Simon Commission में 1927 में आया था और, अ, रिपोर्ट सबमिट की थी 1930 में। रिकमेंडेशन बहुत अच्छे से याद कर लेना इस चीज़ की, और रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट क्या होती है वो याद रख लेना, ठीक है। उसके बाद Simon Commission के जो एक्ट हैं वो इनकॉर्पोरेट किए गए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के बेसिस पे। और उसके बाद कम्युनल अवार्ड में क्या याद रखना 1932 में, और सेपरेट इलेक्टोरेट शेड्यूल कास्ट के लिए। और गांधी जी यरावड़ा जेल में थे, पूना पैक्ट कांग्रेस के लीडर के बीच में हुआ और डिप्रेस्ड क्लासेस के बीच में। रिजल्ट तो डिप्रेस्ड क्लासेस के लिए रिजर्व सीट कर दी गई। उस समय के ब्रिटिश, अ, पीएम कौन है? रामसे मैकडोनाल्ड। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही, thank you.